Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो दोस्तों आज हम कर रहे हैं ट्रिग्नोमेट्री। देखिए यहाँ पर एक फन फैक्ट मैं आपके सामने बता रहा हूँ। बोलने को तो ट्रिग्नोमेट्री है, मगर यहाँ पर मैंने क्या लिखा है, ट्रिग्नोमेट्री, <clears throat> यानी कि हम आपकी ट्रिग्नोमेट्री के साथ दोस्ती कराने वाले हैं। इस चैप्टर का मैंने नया नाम बना दिया ट्रिग्नोमेट्री। तो आइए देखते हैं, श्री गणेश और सरस्वती माता जी की जय बोल करके आइए चैप्टर का शुरुआत करते हैं। देखते हैं क्या कहता है चैप्टर। सबसे पहले बात करते हैं एंगल क्या होता है। तो एंगल यानी कि कोण, ओके। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये लेक्चर हम कवर करेंगे, पहले इंग्लिश में फिर हिंदी में। The amount of rotation of a revolving line with respect to a fix line. तो एक इसमें फिक्स लाइन होती है और एक रिवॉल्विंग लाइन जो होती है वो घुमा करती है। फिक्स लाइन कभी घूमती नहीं है, फिक्स लाइन को आप फिक्स रे भी बोल सकते हैं। और एक रिवॉल्विंग रे यानी कि भ्रामक रेखा जो घूमने वाली होती है, उसका जो अमाउंट ऑफ रोटेशन होता है वो कितना घूमती है उसको हम क्या बोलते हैं, कोण बोलते हैं, एंगल बोलते हैं। तो एक नियत रेखा के सापेक्ष एक घूमती हुई रेखा का, घूमती हुई भ्रामक रेखा के चक्रण का मान कोण कहलाता है। The moving line is coincided to the fix line, okay, the moving line is coincided to the fix line और parallel to the fix line, the angle is zero degree. Yes, start में देखिए आपके पास में ये एक आपके पास फिक्स लाइन है, ओके, और इसी के ऊपर जो है मूविंग लाइन है, वो आपको दिख नहीं रही क्योंकि दोनों इनसाइड है। एक का पॉइंट ए है और एक का पॉइंट बी है, दोनों एक दूसरे के ऊपर है इसलिए आपको दिखाई नहीं दे रही है। बट धीरे धीरे जो है मूविंग लाइन जो है इसके ऊपर रोल करना शुरू हो जाती है, ओके। जैसे मूविंग लाइन देखिए पहले शुरुआत में ये थी अपनी भाई फिक्स लाइन थी ओ ए। अब इसके बाद क्या हुआ, ये जो मूविंग लाइन है घूमना शुरू हुई, पहले बी वन पोजीशन पे गई, फिर बी टू पोजीशन पे गई, फिर बी थ्री पोजीशन पे गई। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो लाइन है वो अलग अलग पोजीशंस पे जा रही है, बट कौन सी लाइन जा रही है, मूविंग लाइन या मूविंग रे, और ये अलग अलग अमाउंट ऑफ एंगल को बना रही है। मैं दूसरे कलर से अमाउंट ऑफ एंगल को दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए आप, ओके, यहाँ पर देखिए जो पहला एंगल बन रहा है सबसे छोटा ये वाला एंगल है, उसके बाद ये थोड़ा सा बड़ा वाला एंगल ये वाला बन गया है, ओके, और फिर सबसे बड़ा वाला एंगल ये है, सबसे छोटा वाला ये है, तो इसका नाम आप दे दीजिए थीटा वन, दूसरे वाले का नाम थीटा टू और लास्ट वाले का नाम क्या है थीटा थ्री। तो इस तरीके से भ्रामक रेखा स्थिर रेखा के ऊपर है, तो स्थिर रेखा यानी कि फिक्स लाइन रुकी रहती है और भ्रामक रेखा इसके ऊपर घूमती रहती है और जितना ज़्यादा घूमेगी उतना ज़्यादा एंगल बनाएगी। अब बात करते हैं मेजरिंग सिस्टम, मतलब कि मेजर करने का सिस्टम क्या है। तो भाई मेजरिंग सिस्टम के लिए अगर रोटेशन इज क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज को इंग्लिश हिंदी में क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं दक्षिणावर्त, ओके, यानी घड़ी के घूमने की दिशा। अगर क्लॉकवाइज रोटेशन है तो बच्चों आपको एंगल क्या लेना है, ऑलवेज नेगेटिव लेना है, और अगर एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन है तो आपको हर हालत में एंगल क्या लेना है, पॉजिटिव लेना है। If rotation of the moving line is anti clockwise then the angle is positive. तो यदि आपके पास में रोटेशन जो है एंटी क्लॉकवाइज है तो आपको क्या लेना है, पॉजिटिव लेना है, ओके। तो एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से चलेगा, यहाँ पे क्लॉकवाइज जो होता है इस तरीके से चलता है, ओके। चलिए, तो आपको मैंने बता दिया कि क्लॉकवाइज क्या है, एंटी क्लॉकवाइज क्या है। आई होप आपको ये क्लियर हो चुका होगा, ठीक है ना। कलर थोड़ी सी डार्क कर लीजिए पेन की, ये थोड़ा आई थिंक वो ये तो लाइट हो गई भाई, डार्क करनी थी।
तो हम लोग ब्लू कलर से लिखते हैं थोड़ा, हाँ अब ठीक आ रहा है। तो देखिए if rotation of the moving line is anti clockwise then the angle is positive, और अगर क्लॉकवाइज होगा तो एंगल क्या होगा, नेगेटिव होगा। अब बात करते हैं दोस्तों, पेज नंबर टू पे हम आ चुके हैं। अब हम बात करते हैं system of measurement of angle. Angle को मेजरमेंट करने के सिस्टम क्या, हर कंट्री एक कहना चाहिए, हर एक ग्रुप जो होता है अलग-अलग तरीके के सिस्टम से मेज़र करता है। जैसे कि हम लोग के इंडिया में भी वजन कभी शेर में इस्तेमाल होता था, कभी किलो में इस्तेमाल हुआ। ओके, अलग-अलग टाइप के सिस्टम्स हैं। और तो अलग-अलग ऐसे ही एंगल को मेज़र करने के सिस्टम्स अलग-अलग आते जा रहे हैं। तो हम पढ़ते हैं इसको। To the measurement, to the measurement of angle mainly three methods are used. तो ये कोण की मापन पद्धतियां हैं। हमारे पास तीन सिस्टम है। सबसे पहला सिस्टम है सेक्सागेसिमल सिस्टम। देखिए सेक्सागेसिमल एक वर्ड है, इसका मतलब होता है सिक्सटी। ओके, सेक्सागेसिमल का मतलब होता है सिक्सटी। इसी को इंग्लिश सिस्टम बोलते हैं और इसी को ब्रिटिश सिस्टम बोलते हैं। ओके, यही ब्रिटिश सिस्टम कहलाता है, यही इंग्लिश सिस्टम कहलाता है और यही सेक्सागेसिमल सिस्टम कहलाता है। इसमें कितने पार्ट होते हैं, सिक्सटी पार्ट होते हैं। कैसे होते हैं ये देखिए। In this system one right angle equal to ninety degree. क्या होता है, एक राइट एंगल होता है ना, ये राइट एंगल, इसको नब्बे छोटे छोटे पार्ट में तोड़ा जाता है और हर पार्ट को बोला जाता है कि वो एक डिग्री है। So one right angle equals to ninety degree, one degree equals to sixty minute. जो हर छोटी डिग्री है ना, उस डिग्री को सिक्सटी छोटे छोटे पार्ट में तोड़ दिया गया और हर पार्ट क्या कहला गया, सॉरी मिनट। तो एक डिग्री जो थी, जो नाइन, देखो राइट एंगल को पहले आपने किस में तोड़ा, डिग्री में, फिर डिग्री का ये छोटा सा पार्ट निकला, सपोज ये वन डिग्री है, इस वन डिग्री को आपने छोटे और पार्ट में तोड़ दिया तो one degree equal to sixty minute, और एक मिनट को आपने और छोटे पार्ट में तोड़ दिया तो वो बन गया क्या, सिक्सटी सेकेंड। तो one minute equal to sixty second. तो इसमें क्या चलता है, इसमें भाई साहब पहले वन राइट एंगल में डिग्री होती है, डिग्री के बाद हर डिग्री में सिक्सटी मिनट होते हैं और हर मिनट में सिक्सटी सेकेंड होते हैं। आइए दूसरा सिस्टम कहलाता है ग्रेडियंट सिस्टम, इसको ग्रेड सिस्टम बोलते हैं और इसे हिंदी में शतिक पद्धति बोलते हैं, हम्म, दशमिक पद्धति, सॉरी इसे हिंदी में दशमिक पद्धति बोलते हैं। <clears throat> सेंटेसाइमल सिस्टम, जो सेंटेसाइमल सिस्टम हो, सेंटेसाइमल का मतलब होता है सौ। ओके, यहां से मुझे याद रहता है कि इसका मीनिंग क्या होता है। सेंटेसाइमल सिस्टम या इसी को फ्रेंच सिस्टम बोलते हैं, फ्रांस से ये पद्धति आई थी इसलिए इसको फ्रेंच सिस्टम बोलते हैं। तो देखिए कैसे होता है, इसमें वन राइट एंगल के सौ छोटे छोटे टुकड़े किए गए। देखिए उसमें कितने करते थे, नब्बे, तो हर पार्ट को डिग्री बोलते थे। इसमें छोटे छोटे टुकड़े किए गए और हर पार्ट को बोला जाता है वन ग्रेड। क्या बोलते हैं, वन ग्रेड। तो वन राइट एंगल में कितने होंगे, एक राइट एंगल में कितने ग्रेड होंगे, सौ ग्रेड होंगे। ओके, हंड्रेड ग्रेड, क्योंकि आपने यहाँ पे सौ पार्ट करे, हंड्रेड ग्रेड। और हर ग्रेड में कितने मिनट होंगे, हंड्रेड मिनट, और हर मिनट में कितने सेकंड होंगे, आपके 100 सेकेंड। मतलब ये जो सिस्टम है और ज़्यादा कहना चाहिए सेंसिटिव है। सेंसिटिव मतलब इसमें और ज़्यादा आप छोटा छोटा नाप, नाप पाएँगे, क्योंकि उसमें तो 90 पार्ट करता था ना, इसमें तो 100 पार्ट करता, और 100 के बाद वहाँ पे 60 60 होते थे, इसमें तो 100 100 हो रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी सिस्टम में आ जाएगी। लास्ट सिस्टम है भाई साहब सर्कुलर सिस्टम, इसे मैं कहूँगा एसआई सिस्टम। आज जो एसआई सिस्टम है मतलब इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सिस्टम जो चल रहा है वो इसी को सपोर्ट कर रहा है और यही सर्कुलर सिस्टम है। तो सर्कुलर सिस्टम में वृत्तीय पद्धति भी इसको हिंदी में कहते हैं, ये रेडियन सिस्टम कहलाता है, इसी का नाम सर्कुलर सिस्टम है, इसी का नाम रेडियन सिस्टम है और इसी का नाम फिजिक्स की भाषा में एसआई सिस्टम पड़ जाता है। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो एंगल की सबसे छोटी यूनिट है वो वन रेडियन है। मतलब इसमें जो एंगल सबसे छोटा वाला है ना वो वन रेडियन है। मतलब इसमें ये कहना चाहिए कि काफ़ी बड़ा एंगल जो है वन रेडियन है। क्यों? अभी आपको मैं आगे पढ़ाऊंगा, जो वन रेडियन होता है ना वो नियरली 57 डिग्री के पास में होता है। सोचो भाई, मतलब one radian equal to 57 degree के पास में होता है। तो इसकी इकाई जो होती है वन रेडियन, इसकी यूनिट जो होती है वो वन रेडियन होती है। अब आप कहेंगे कि सर वन रेडियन क्या होता है? देखो इसमें मेन फॉर्मूला आप याद रखो, थीटा इन रेडियन। थीटा जो होता है रेडियन में यदि आप बात करोगे तो आर्क अपॉन रेडियस, ओके। और आर्क भी आपको सेम यूनिट में लेना है क्योंकि लेंथ है, और रेडियस भी आपको सेम यूनिट में लेना है, ओके। तो यदि आप सोचो कि अगर आपको वन रेडियन बनाना है तो आप क्या करेंगे, तो आर्क भी आप क्या ले लीजिए, आर्क भी मतलब कोई एल लेंथ का आर्क है तो और एल लेंथ की रेडियस ले लीजिए, या कह लीजिए कि जितनी रेडियस है उतने का ही आप आर्क ले लीजिए। तो अगर जैसे ये रेडियस आपके यहाँ पे दिख रही है, देखिए यहाँ पे रेडियस है, <clears throat> ये रेडियस है, इतना अगर रेडियस और आर्क की साइज इक्वल ले लेंगे तो जो एंगल सेंटर पे बनेगा वो एंगल कहलाएगा। जैसे मान लो ये रेडियस है, इसकी आर ले लो, इसको आर, और ये लेंथ ऑफ आर्क जो है ये भी कितने का है, आर है। तो यहाँ पर जो एंगल आएगा वो कितना आएगा, वन रेडियन, ओके। तो इसका पहले फॉर्मूला देख लेते हैं, फिर थोड़ा सा वन रेडियन पर हम बात और करेंगे। One radian is the angle subtended at the centre of the circle by an arc of the circle equal to the radius of the circle. मतलब ऐसा सर्किल जिसकी रेडियस जो है, जिसकी आर्क की लेंथ रेडियस के इक्वल है, मतलब जो चाप लग रहा है वो जो है चाप, हिंदी में चाप बोलते हैं आर्क को, चाप की लंबाई त्रिज्या के बराबर है, तो यहाँ पर जो एंगल बनेगा, जो कोण बनेगा वो कितना बनेगा, वन रेडियन। देख लीजिए ध्यान से, यहाँ पे कोण बन रहा है वन रेडियन, ओके। और <clears throat> मैंने भी कहा ना, आपने जो भी लिया इक्वल ले लिया, तो यदि इसको वन लेंगे तो इसको भी क्या लेंगे, वन लेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने लिखने की कोशिश करी है कि यहाँ पर जो त्रिज्या है वो भी कितने मीटर की है, वन मीटर की है, और जो आर्क की लंबाई यहाँ पर आ रही है वो भी कितने मीटर की, वन मीटर की है। तो one upon one equals to हो जाएगा वन रेडियन। अब रेडियन में एंगल नापने का तरीका होता है, फॉर्मूला नोट कर लीजिए, theta in radian is equals to arc upon radius.
Arc upon radius. अब देखिए ये जो वन राइट एंगल होता है ना, इसे बोलते हैं pi by two radian. One right angle equals to pi by two radian, ये हुआ करता है। अब आइए देखते हैं equation between various measuring system. तो आप देखिए ध्यान से, वन राइट एंगल को कितना बोला अपन ने, 90 डिग्री, ग्रेड सिस्टम में 100 grade is equals to pi by two. तो यहाँ से आप जो है अपने कोई भी रिलेशन निकाल सकते हैं, 90 degree is equals to 100 grade equals to pi by two radian. आप कुछ भी कन्वर्जन कर सकते हैं, जैसा चाहो आप जो है इसका इस्तेमाल कर सकते हो। आइए नोट देखते हैं। Note pi by two radian is equals to 90 degree. अच्छा, इसमें क्या कन्वर्ट कर रहे हैं हम, एक रेडियन निकाल रहे हैं कि एक रेडियन में कितनी डिग्री होता है। अभी मैंने बताया था ना कि वन रेडियन की में लगभग नियरली 57 डिग्री होते हैं, तो वो कैसे आता है, तो आप लोग जानते हैं ना पाई बाई टू रेडियन में कितने डिग्री होते हैं, 90 डिग्री। तो पाई रेडियन में कितने हो जाएंगे, 90 इंटू टू यानी कि 180 डिग्री। सो वन रेडियन में कितने हो जाएंगे, 180 अपॉन पाई। सो 180 अपॉन पाई मतलब 22 अपॉन 7, तो 7 ऊपर चला जाएगा और इतने डिग्री, इसको सॉल्व कीजिए आपके सामने कितना आएगा, 57 डिग्री आएगा। फिर इनकम्प्लीट डिग्री को मिनट में बदल दीजिए तो 17 मिनट, और इनकम्प्लीट मिनट को सेकंड्स में बदल दीजिए तो 45। तो इसे आप याद कर सकते हैं 57 डिग्री 17 मिनट्स एंड 45 सेकेंड्स, ये होता है one radian. Okay, so one radian में इतने हुआ करते हैं। आइए कुछ कन्वर्जन करते हैं मजेदार, degree to radian and radian to degree. तो डिग्री को रेडियन बदलना तो बहुत आसान है। वन डिग्री, वन नाइन्टी डिग्री में कितने रेडियन होते हैं, पाई बाई टू। तो वन डिग्री में कितने होंगे, pi by two into one upon ninety, मतलब पाई अपॉन वन एट्टी। तो अगर कभी आपको डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है तो क्या करेंगे, वन डिग्री को pi upon one eighty radian लिख लेंगे। अब इसका <clears throat> रेडियन टू डिग्री, इसका उल्टा रेडियन टू डिग्री, तो रेडियन को डिग्री में कन्वर्ट करना है तो पाई बाई टू रेडियन में 90 डिग्री होते हैं, तो पाई रेडियन में कितने होंगे, 180 डिग्री। सो वन रेडियन में कितने हो जाएंगे, 180 अपॉन पाई डिग्री। अब डिग्री टू ग्रेड की बात करते हैं तो 90 डिग्री में 100 ग्रेड होते हैं, सो वन डिग्री में कितने हो जाएंगे, 90, 100 upon 90 grade. So one degree is equals to 10 upon 9 grade. Okay, अगला देखते हैं grade to degree. Grade to degree में कैसे कन्वर्ट करेंगे, 100 ग्रेड में 90 डिग्री होते हैं तो 1 ग्रेड में 90 अपॉन 100 डिग्री हो जाएंगे और 1 ग्रेड में 9 बाई 10 डिग्री। आगे देखते हैं, देखिए यदि आप इसको कन्वर्ट करना है रेडियन टू ग्रेड में, तो रेडियन टू ग्रेड में कैसे कन्वर्ट करेंगे, देखिए पाई बाई टू रेडियन में 100 ग्रेड होते हैं तो पाई रेडियन में 200 ग्रेड हो जाएंगे और 1 रेडियन में 200 अपॉन पाई ग्रेड हो जाएंगे। अब इसके बाद है grade into the radian. Grade को रेडियन में बदलेंगे, देखिए कैसे बदलते हैं। 100 ग्रेड में पाई बाई टू रेडियन होते हैं तो 1 ग्रेड में कितने हो जाएंगे, पाई अपॉन 200 रेडियंस, और pi radian is equals to 200 grade. देखिए प्रूफ करने को बोला गया कि प्रूफ करिए pi radian equals to 200 grade. तो बहुत ही सिंपल है, हम जानते हैं कि पाई बाई टू रेडियन जो होता है वन राइट एंगल होता है और वन राइट एंगल में 100 ग्रेड होते हैं, तो pi radian is equals to 200 grade.
सो सिंपल इट इज़ बच्चों। तो ये आराम से आप कर सकते हैं, बहुत ही छोटे छोटे इजी कन्वर्जन होते हैं। यहाँ पे थोड़ा मैंने जल्दी कवर किया है, बट जब आप किताब कॉपी लेके सॉल्व करेंगे तो इसको बहुत अच्छे से आप सॉल्व हो जाएगा। चलिए तो ट्रिग्नोमेट्री के दूसरे पार्ट पे जाते हैं, जहाँ पर हमको पढ़ना है ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज। तो यहाँ पे हमें पढ़ने हैं ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज, जिसे हिंदी में हम त्रिकोणमिति अनुपात बोलते हैं। एक्सक्यूज मी बच्चों। ओके, तो बच्चों ये देखिए, देखिए यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो जो है, तो यहाँ पे मैंने एक ट्रिक लिखी है, क्योंकि अब बेसिक लेवल का पढ़ा रहा हूँ मैं। वे यहीं पर, वे वहीं पे पैदा होंगे जहाँ पे राइट एंगल हो। तो मतलब जो अभी हम ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पढ़ने वाले हैं ना, तो इनकी शुरुआत में तो राइट एंगल देखेंगे, बट ऐसा मत समझिएगा कि ये हमेशा ट्रिग्नोमेट्री केवल राइट एंगल में ही लगती है। ट्रिग्नोमेट्री हर प्रकार के एंगल में लगती है, बट थोड़ा सा ये कि राइट एंगल की जरूरत तो पड़ती, कहीं ना कहीं आपको राइट एंगल बनाना पड़ेगा। तो भले आप कंस्ट्रक्शन करके बनाएं, भले उसमें लंब डाल करके बनाएं, जो भी कुछ करना पड़ेगा। तो राइट एंगल ट्रायंगल तो सब लोग जानते हैं, बच्चा बच्चा जानता है कि ऐसा ट्रायंगल जिसका एक एंगल 90 डिग्री हो। जैसे ये देखिए यहाँ पे ये राइट एंगल है, ये राइट एंगल है, बी यहाँ पे 90 है और ये राइट एंगल है। अलग अलग तरीके से आप राइट एंगल बना सकते हैं। मैं एक और बना दूँ तो लियो भाई, ये भी राइट एंगल ट्रायंगल होगा, कुछ भी हो सकता है। तो ये तो बच्चों वाली बात हो गई। ये देखिए angle B equal to ninety, इसी को समझदारी में लिखते हैं ए बी सी लिखते हैं, इसी को सी ए बी लिखते हैं। टारगेट ये होता है कि एंगल बी बीच में होना चाहिए। ओके, सबसे बड़ी साइड क्या होती है, हाइपोटेनस हुआ करती है, जो कि 90 डिग्री के सामने होती है, क्योंकि ये सबसे बड़ी साइड है और इसके सामने का एंगल ये है, तो ये भी 90 डिग्री होता है, है ना। तो biggest side is the hypotenuse, remaining two sides could could भी लिख दिया यहाँ पे, मे भी होना चाहिए। रिमेनिंग टू साइड्स मे बी बेस और perpendicular depends on the position of the angle. जी हाँ, बहुत बढ़िया बात करी यहाँ पे कि बाकी की जो दो साइड्स होती हैं वो क्या होती हैं, या तो वो परपेंडिकुलर होंगी या वो बेस होंगी, डिपेंडिंग ऑन द एंगल. देखिए क्या होता है, आपका जो परपेंडिकुलर और बेस होता है ना, वो एंगल पे डिपेंड करता है। जैसे एंगल आपका यहाँ पर है तो एंगल के सामने की साइड अपोजिट साइड को हमेशा परपेंडिकुलर लिया जाता है, और एंगल से जो चिपकी हुई साइड होती है, जैसे एडजेसेंट साइड बोलते हैं, उसे हम बेस लेते हैं। तो ये साइड बेस है और ये साइड क्या है, परपेंडिकुलर है। तो लिखा हुआ है रिमेनिंग टू साइड्स में भी perpendicular and the base depends on the position of the angle. जी हाँ, अभी देखिए एंगल ये था तो ये बेस है, ये परपेंडिकुलर है, बट यदि आप इसकी बात करेंगे एंगल ऊपर है तो इस एंगल के लिए ये क्या बन जाएगा, परपेंडिकुलर, और ये क्या बन जाएगा, बेस। तो याद रखिएगा कि एंगल्स की पोजीशन पे जो होता है परपेंडिकुलर और बेस वेरी करता है। The front side of the right angle, yes the front side of the right angle will is always being hypotenuse. तो भाई फ्रंट नहीं बोलते हैं, अपोजिट बोलते हैं, अपोजिट साइड यानी सम्मुख भुजा। तो जो यहाँ पे आपके पास में राइट एंगल है ना, राइट एंगल के सामने की साइड जो हुआ करती है उसे आप हाइपोटेनस बोलते हैं। तो ये देखिए राइट एंगल, इसके सामने की साइड साइड को हाइपोटेनस बोलते हैं, हिंदी में इसे कर्ण बोलते हैं। ओके, ये थीटा आपके पास जो एंगल जिस पर आपको काम करना है वो थीटा है, तो इसके सामने वाली भुजा परपेंडिकुलर या इसे हिंदी में लंब बोलते हैं, और इसके नीचे वाली भुजा यहाँ पर जो है इसे क्या बोलते हैं, इसे आधार बोलते हैं, इसे एडजेसेंट साइड भी बोलते हैं, आधार हो गया। चलिए तो sine theta is equal to लंब बटे कर्ण P upon H, cosec cos theta equal to B upon H, कर्ण बटे आधार।
ओके, टेन थीटा जो होता है वो साइन और कॉस का रेशियो आता है, इसलिए पी अपॉन एच और एच अपॉन बी को आपने भाग दे दिया, तो लंब बटे आधार that is equal to P by B. Cosec theta sine का उल्टा होता है तो one upon sine theta H upon P. Okay, कर्ण बटे लंब। Sec theta is equal to hypotenuse upon base, यानी कि कर्ण अपॉन आधार that is equal to one upon cos theta. और ये सारे फॉर्मूले आपने बना लिए। Cot theta is equals to आधार बटे लंब that is equal to base upon perpendicular one upon tan theta. अब देखिए इसके बाद मैं बताता हूँ ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज। हालाँकि ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज ये नहीं है, इनको बेटर होगा इनको आप बोले रेसिप्रोकल फार्मूला। ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज नीचे आएँगी, तो ये है रेसिप्रोकल फार्मूला। ओके, ये रेसिप्रोकल फार्मूला यानी कि ये विपरीत फार्मूला है। तो देख लीजिए, आप जानते हैं कि साइन का रेसिप्रोकल कॉसेक होता है और कॉसेक का रेसिप्रोकल साइन होता है। तो कहीं पर लिखा होगा कॉसेक का साइन लिखा है क्या मैंने, ये लिखा है, यस। तो साइन किसका उल्टा होता है, कॉसेक का, और कॉसेक किसका होता है उल्टा, साइन का। ओके, तो इस तरीके से क्यों यदि आप साइन थीटा और कॉसेक थीटा का गुणा कर दें तो कितना आता है, वन आता है। तो sine is equal to one upon cosec and cosec is equal to one upon sine. Cos is equal to one upon sec, tan equal to one upon cot, cot equal to one upon tan. ये सभी आपको बनते हैं, इनको आराम से नोट कर लीजिए, ये बहुत बेसिक चीज़ें हैं। हाँ, यहाँ से शुरू होती हैं त्रिकोणमिति सार्वसमिकाएँ या ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज। तो पहला फार्मूला है sine square theta plus cos square theta equal to one, दूसरा है sine square theta equal to one minus cos square theta and cos square theta equal to one minus sine square theta. कहाँ से बनती है ये, वही बेसिक आइडेंटिटी होती है ना जो sine square theta plus cos square theta equal to one, इसको इधर ले गए उधर ले गए, नई नई आइडेंटिटी बनेगी। अगला देखिए, अगली आइडेंटिटी होती है sec square theta equal to one plus tan square theta. इसमें से टेन स्क्वायर थीटा को लेफ्ट बुला लिया तो tan square theta is equal to sec square theta minus one, tan square theta equal to sec square theta minus one में दो पार्ट कर दिए अपन ने, sec square theta sec theta plus one sec theta minus one. Okay, और इसको एक चीज़ और मैं लिख सकता हूँ, देखिए ध्यान से, यहाँ पे लिखा नहीं है तो मैं लिख देता हूँ tan theta is equals to square हटा दीजिए under root sec square theta minus one. तो ये भी आपने बना लिया, मतलब आप ऑल पॉसिबल रिजल्ट दिखा रहे हो कि क्या क्या हो सकता है। अगला देखिए sec square theta plus one plus tan square theta, तो आपने टेन को उधर बुला लिया, इसके बाद आपने a plus B A minus B का फॉर्मूला लगा दिया। तो अगर आप माइनस को ऊपर रखोगे तो प्लस वाला नीचे जाएगा और अगर प्लस को ऊपर रखोगे तो माइनस वाला नीचे जाएगा। देखिए ये जो दो चीज़ें हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आजकल के हाई लेवल क्वेश्चंस इसी से आते हैं। चलिए अगला देखिए cosec square theta equal to one plus cot square theta, तो cosec square theta minus cos square theta equal to one, दोनों पार्ट में तोड़ दिया, एक बार प्लस वाला एक बार माइनस वाला, प्लस ऊपर तो माइनस नीचे, माइनस ऊपर तो प्लस नीचे, और एक आइडेंटिटी और बन जाएगी यहाँ से। देखिए cosec square theta equal to one plus cot square theta, तो cot square theta equal to cosec square theta minus one. Yes, ये भी बन गई, क्या बन गई, cot square theta is equal to cosec square theta minus का वन। अब इसको आप जो है, इसको भी आप थोड़ा सा ऑपरेशन इसमें कर सकते हैं कि यदि आप कहेंगे cot theta is equals to होगा तो under root of cosec square theta minus का वन। देखिए मेन आपको तीन फंडामेंटल आइडेंटिटी याद होनी चाहिए, उसके बाद वो किस रूप में प्रश्न में दी गई हैं वो आपको पहचानना पड़ेगा, और इतना तो देखने में समझ में आ जाता है कि कौन सी पॉजिटिव कहाँ पर क्या होगा। ओके, एनीवे आइए बात करते हैं the sign of the trigonometric ratio. देखिए ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो का साइन अलग अलग क्वाड्रेंट में अलग अलग होता है। ये आपके सामने क्वाड्रेंट दिया गया है। ये देखिए यहाँ से पहला क्वाड्रेंट दिया गया है, मतलब ये जीरो डिग्री है और यहाँ पे कितनी डिग्री है, 90 डिग्री, इसको बोलते हैं फर्स्ट क्वाड्रेंट। फिर 90 से लेकर के कितनी डिग्री, 180 डिग्री, और 180 डिग्री से लेकर के कौन है भाई सब 270 डिग्री, और 270 डिग्री से लेकर के कौन सा, फिर 360 डिग्री। तो इसमें ये ये पहला क्वाड्रेंट है, फर्स्ट क्वाड्रेंट, इसमें रूल होता है ऑल पॉजिटिव। ये किसका है, ऑल पॉजिटिव, क्योंकि इसमें सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पॉजिटिव होंगे। अब देखिए आपके पास सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट किसका घर है, साइन का घर है, तो इसमें साइन पॉजिटिव होगा और साइन पॉजिटिव होगा तो उसका उल्टा कॉसेक पॉजिटिव होगा। थर्ड क्वाड्रेंट टेन का घर है तो इसमें टेन पॉजिटिव होगा और उसका उल्टा कॉट पॉजिटिव होगा। और फोर्थ क्वाड्रेंट जो है कॉस का घर है तो इसमें कॉस पॉजिटिव होगा और साइन पॉजिटिव, सेक पॉजिटिव होगा, बाकी सारे नेगेटिव होंगे। अब इसके बाद आइए देखिए फॉर्मूला लिख लीजिए, नेगेटिव एंगल फॉर्मूला। तो साइन माइनस थीटा बराबर minus sine theta, cos minus theta equal to cos theta, मतलब कॉस पे नेगेटिव साइन का असर नहीं पड़ेगा। ओके, नेगेटिव एंगल का मतलब ये समझिए, अगर आप ऊपर की तरफ जाते हैं तो प्लस थीटा काउंट होगा और अगर आप नीचे की तरफ जाएंगे तो माइनस थीटा काउंट होगा, क्योंकि ऊपर वाला एंगल एंटी क्लॉकवाइज है और नीचे वाला एंगल क्या है, क्लॉकवाइज है। यस, तो सॉरी नीचे वाला एंगल, हाँ बिल्कुल सही है, नीचे वाला एंगल क्लॉकवाइज है, इसलिए ऊपर आया वाला एंगल प्लस थीटा काउंट होगा, नीचे वाला एंगल माइनस थीटा काउंट होगा। तो देखिए साइन में माइनस साइन का फर्क पड़ता, माइनस बाहर आ जाएगा, कॉस में नहीं पड़ता, टेन में पड़ता, tan minus theta is equal to minus tan theta. अब देखिए जी, हम्म, हाँ, अब देखिए यदि sine n pi by two plus minus theta, अगर एन इवन है तो sine n pi by two plus theta is equal to, यदि एन इवन है मतलब ये जो पाई बाई टू का गुणांक अगर इवन है तो साइन किस में टूटेगा, या तो प्लस साइन थीटा में या माइनस साइन थीटा में। और प्लस और माइनस के जो चिन्ह रहेंगे वो इस बात पे निर्भर करेंगे कि आपका साइन किस क्वाड्रेंट में आ रहा है, आपका एंगल किस में आ रहा है। तो अभी इसकी प्रैक्टिस कराऊंगा तब आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। अब देखिए sine n pi by two plus minus theta, अगर एन ऑड है तो याद रखिएगा कि साइन जो ऑड का मतलब वन है, थ्री है, फाइव है, कुछ भी है, मतलब पाई बाई टू का विषम गुणक है, ऑड मल्टीपल है। तो आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा कितना, plus minus cos theta, plus minus cos theta, मतलब यहाँ पे साइन जो है कॉस में कन्वर्ट हो जाएगा और प्लस या माइनस है वो डिपेंड करेगा कि आपका कौन सा क्वाड्रेंट है। तो आपने देखा क्या हुआ, मेनली आपने देखा कि ऑड के लिए जो है, ऑड के लिए साइन किस में कन्वर्ट हो गया, कॉस में। ऐसे ही टेन किस में कन्वर्ट होगा, कॉट में, और कॉसेक किस में कन्वर्ट होगा, सेक में, ठीक है ना। तो इसका यूज़ करके आप जो है सारे फॉर्मूले बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जैसे साइन आपने कहा 90 माइनस थीटा, तो देखिए 90 का गुणक क्या है यहाँ पे, 90 यानी पाई बाई टू का मल्टीपल एक है, यानी ऑड है, तो ऑड है तो भाई जे देखते ही इसको क्या लिख दो, कॉस थीटा। अब कौन सा क्वाड्रेंट है ये, 90 माइनस थीटा, देखिए जरा सा, ये 90 होता है, ये 90 होता है और 90 माइनस थीटा से कम, ओके, तो नाइन्टी से कम, तो देखिए 90 माइनस थीटा, तो ये अपने पास क्या है, 90 है और ये इधर जीरो है, तो 90 माइनस थीटा मतलब पीछे की तरफ जाएगा, पीछे की तरफ मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, पॉजिटिव होता है, तो क्या आ जाएगा, प्लस कॉस थीटा।
चलिए आइए इसके बाद कुछ फॉर्मूले हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहला एडिशन एंगल फार्मूला है, sine A plus B equal to इतना है, इसके sine A minus B equal to sine A cos B minus cos A sine B, cos A plus B equal to cos A into cos B minus sine A into sine B और cos A minus B equal to cos A into cos B plus sine A into sine B. बहुत इंपॉर्टेंट। टेन ए प्लस बी में ऊपर प्लस रहता है, नीचे माइनस आता है, और अगर आप माइनस कर देते हैं तो ऊपर माइनस आ जाता है और नीचे प्लस आ जाता है। Okay, cot A plus cot B का फॉर्मूला अच्छा थोड़ा कहीं यूज होता है, याद कर लीजिए। Cot A plus cot B equal to cot A into cot B minus one और नीचे cot B plus cot A, और cot A minus B equal to cot A into cot B, यहाँ पर प्लस का वन आ जाएगा, देखिए माइनस नहीं, और यहाँ पे cot B minus cot A. चलिए अब इसके बाद देखते हैं अगला formula, sine A plus B into sine A minus B that is equal to sine square A minus sine square B. अगर साइन स्क्वायर थीटा को one minus cos square theta लिख दें तो ये हो जाता है cos square B minus cos square A. अच्छा फार्मूला ये लिख लीजिए आप लोग, सारे फार्मूले नोट करते जाइए, ये फार्मूले इंपॉर्टेंट है। अगला फार्मूला देखिए, कॉस ए प्लस बी और कॉस ए माइनस बी का यदि आप मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके पास फार्मूला आता है cos square A minus sine square B. इसका प्रूफ भी मैंने यहाँ पर दिया है, कैसे दिया है देखिए, कॉस ए प्लस बी को आप लिखेंगे cos A into cos B minus sine A into sine B और कॉस ए माइनस बी को cos A into cos B plus sine A into sine B. इसको यदि आप मल्टीप्लाई कर देते हैं cos square A into cos square B sine A sine B cos A cos B sine A sine B cos A cos B, ये दोनों कैंसिल हो गए और यहाँ पर बन गया minus sine square A into sine square B, cos square A cos square B minus sine square A sine square B, cos square A को लिख सकता हूँ one minus sine square A और कॉस स्क्वायर बी <clears throat> और one minus sine square A और कॉस स्क्वायर बी बैठा हुआ है यहाँ पे, हाँ, एक सेकेंड एक सेकेंड एक second, cos square A cos square B minus sine square A sine square B. थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हुई है, इसको थोड़ा सा अरेंज करके सॉल्व करना पड़ेगा। यहाँ के बाद ये आ गया है one minus sine square A, okay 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 okay, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। देखिए तो ये इसके बाद इसको आप सॉल्व और थोड़ा करेंगे तो ये आंसर आ जाएगा। देखिए यहाँ पे अपने पास में इसको और सिंप्लीफाई करना होगा। फिर आप कहेंगे कि सर ये टर्म कहाँ से आ गया, तो देखिए मैं आपको बता दूँ ये टर्म कहाँ से आ गया। आप जानते हैं ना cos A plus B into cos A minus B का फॉर्मूला क्या होता है, cos square A minus sine square B. तो कॉस स्क्वायर ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ one minus sine square A और इसको लिख सकता हूँ कितना, one minus cos square B. तो यदि इसको आप चाहें तो ये हो जाएगा कितना, cos square B minus sine square. यदि इसको सिंप्लीफाई कर देंगे तो cos square B minus sine square A हो जाएगा। ये देखिए cos square B minus sine square A, ये हो गया। ओके, एनी प्रॉब्लम? तो इस तरीके से आप यहाँ पे cos square B minus sine square A that is equal to cos A cos B plus sine A और cos B minus sine A. जी हाँ, तो यहाँ पे यदि इसको पूरा हम ओपन कर देंगे तो cos B plus sine A और cos B minus sine A identity जो लगती है A plus B A minus B, उसका इस्तेमाल करके ये हो जाएगा। चलिए अब आते हैं कुछ इसके एक्स्ट्रा फार्मूला। मेन फार्मूले तो हमने कर लिए हैं, कुछ एक्स्ट्रा फार्मूले इसमें आते हैं, उसको हम देख लेते हैं एक्स्ट्रा फार्मूला को। एक फार्मूला है tan A plus B plus C, तो फार्मूला थोड़ा ध्यान रखिए इसका, tan A plus tan B plus tan C Minus tan A into tan B into tan C one minus tan A tan B tan B tan C tan C tan A. तो ये फार्मूला बहुत काम का है, इसको आप याद रखिएगा। ओके, तो tan A plus tan B into tan C minus tan A into tan B into tan C one minus tan A into tan B minus tan B into tan C minus tan C into tan A. Okay, अगला फॉर्मूला है, ये तो आप जानते होंगे, tan pi by four plus minus theta, तो tan pi by four plus theta one minus one plus tan theta upon one minus tan theta. Tan pi by four plus theta को यदि आप इसको ओपन करना चाहें तो आपके पास में क्या बन जाता है, देखिए आपके पास में ये बन जाता है, यदि साइन और कॉस की फॉर्म में तोड़ देंगे आप इसको तो ये जो टेन है आपका साइन अपॉन कॉस हो जाएगा। ओके, तो साइन अपॉन कॉस है तो कॉस ऊपर आ जाएगा, cos theta plus sine theta upon cos theta minus sine theta, cos का डिवाइड कर दीजिए cot theta plus one upon cot theta minus one, और ये जो आइडेंटिटी बन रही है आपको याद होगा cot of pi by four minus theta की फॉर्म बन रही है, ये बन रही है किसकी, cot of pi by four minus theta. अब देखिए दूसरा formula tan pi by four minus theta is equal to cos theta minus sine theta upon cos theta plus sine theta और cot theta minus one upon cot theta plus one. तो ये जो आइडेंटिटी बन रही है ये बन रही है cot of pi by four plus theta के फॉर्म की। चलिए तो ये काफ़ी कुछ हो गया है। ओके, और इसमें एक फार्मूला जो आपका है tan A plus B plus C वाला, थोड़ा सा इसको याद रखिएगा, ये किसे होता है, tan A plus tan B plus tan C और minus tan A into tan B into tan C और नीचे फिर one minus tan A into tan B, tan B into tan C और tan C into tan A. तो इस तरीके से ये हम करते हैं। ओके दोस्तों, देखिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट, गुणन को योग व अंतर में परिवर्तित करने वाले सूत्र। तो स्पेशली ये तब काम में आते हैं जब हम इंटीग्रेशन सॉल्व करते हैं, तो गुणन को योग व अंतर में परिवर्तित या योग व अंतर को गुणन में। अगर इसको आप इधर लेफ्ट टू राइट देखेंगे तो योग को किसमें परिवर्तित कर रहा है, गुणे में, और अगर आप राइट टू लेफ्ट देखेंगे तो आप इसको क्या कर रहा है, ये आपको ये जो है आपको राइट टू लेफ्ट देखने पर गुणन को योग में डाल रहा है ना। तो देखिए sine A plus B plus sine A minus B कितना होता है, two sine A cos B हुआ करता है, तो साइन ए कॉस बी का आप इस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, अपॉन में टू आ जाएगा। अगला देखते हैं cos A plus B plus cos A minus B equal to होता है टू कॉस ए कॉस बी, तो cos A into cos B equal to cos A plus B plus cos A minus B into two. इसका प्रूफ भी आपको करना है तो बहुत ही आसान है, cos A plus B plus cos A minus B equal to cos A into cos B sine minus sine A into sine B. Sine A sine A भी कैंसिल हो जाएगा, टू कॉस ए कॉस बी की टर्म बच जाएगी यहाँ पे। ओके, और यदि sine A plus B sine A minus B का यदि प्रूफ देखना चाहते हैं तो two cos A sine B या two sine A cos B आप यहाँ पे बचा सकते हैं। ओके, प्रूफ दिया हुआ है यहाँ पे sine A minus B minus sine A minus B. तो इसको देखते हैं कैसे सॉल्व होता है ये। देखिए इस तरीके से इसको खोल दिया है, sine A cos B plus sine A cos A sine B minus sine A cos B और plus cos A sine B. तो ये जो है सॉल्व करने के बाद आ जाएगा two cos A into sine B.
ओके, और इस तरीके से sine A cos B, sine A plus B minus sine A minus B equal to two cos A sine B होता है। कोई एक फॉर्मूला आप याद कर लेंगे, उससे आपका काम चल जाएगा। Cos A minus B minus cos A minus B का यदि फॉर्मूला देखें तो two sine A sine B हुआ करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। इसको यदि देखें तो कॉस ए प्लस बी किस तरीके से आ जाएगा ये? Cos A plus B equal to cos A into cos B minus sine A into sine B और माइनस लगा हुआ है तो two cos A cos B cancel हो जाएगा और minus sine A sine B. तो अब आपके पास क्या बच चुका है, ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, तो minus two sine A sine B, और यदि उस माइनस साइन को इधर ले जाएँगे तो <clears throat> क्या बच जाएगा आपके पास में, cos half of cos A plus B और minus cos A minus B. यहाँ पे थोड़ी सी एक minute ji, cos A plus B equal to देखिए two sine A sine B का हमें फॉर्मूला बनाना है, two sine A sine B, तो two sine A sine B का फॉर्मूला जो होता है cos of A minus B minus cos A plus B. थोड़ा सा यहाँ पे एक मिस्टेक लिखी हुई है, इस फॉर्मूले को सही कर लीजिए आप लोग, क्योंकि माइनस साइन का सही यूज़ नहीं किया, यहाँ पे माइनस आएगा, मैं आपको बताऊँ यहाँ पे माइनस आएगा, देखिए क्योंकि ये भी निगेटिव है, ये भी निगेटिव है, और इस माइनस साइन को जब इस तरफ ले जाएगा तो cos of A minus B पहले आ जाएगा और minus cos of A plus B बाद में आ जाएगा। अब ये बिल्कुल सही लिखा हुआ, अब कोई दिक्कत नहीं है। अब इसके बाद आपके पास चार सी एंड डी फॉर्मूले हैं, तो sine C plus sine D equal to two sine C plus D by two cos of C minus D by two, sine C minus sine D equal to two sine C minus D by two cos of C plus D by two, cos C plus cos D two cos C plus D by two cos of C minus D by two and cos C minus cos D two sine C plus D by two sine D minus C by two. Important ये देखिए कॉस सी प्लस डी के दोनों टर्म कॉस में आ रहे हैं और cos C minus cos D के दोनों टर्म साइन में आ रहे हैं। ओके, चलिए आगे देखेंगे। देखिए अब इसके बाद डबल एंगल और ट्रिपल एंगल फॉर्मूले की बात करते हैं। यदि sine two theta is equal to two sine theta into cos theta, और अगर यदि देखिए डबल एंगल पे आपको थीटा मिल रहा है तो हाफ एंगल पे आपको two sine theta by two, यहाँ पर लिख लीजिए cos of theta by two. Okay, and sine two theta is equal to two tan theta upon one plus tan square theta होता है, तो सिंगल एंगल में बदल लेंगे तो two tan theta by two one plus tan square theta by two. Similarly cos two theta is equal to cos square theta minus sine square theta, तो सिंगल एंगल में बदलेंगे तो cos theta is equal to cos square theta by two minus sine square theta by two, जिसको A plus B A minus B के फॉर्मूले से आप ब्रेक कर सकते हैं। और इसके साथ दो और फॉर्मूले बन गए, कॉस टू थीटा के एक बनेगा कॉस के टर्म में, एक बनेगा साइन के टर्म में, तो cos two theta is equal to cos square theta minus sine square theta, that is equal to one minus two sine square theta. और कॉस टू थीटा का फॉर्मूला टेन के टर्म्स में ये बनेगा one minus tan square theta upon one plus tan square theta, तो cos theta is equals to one minus tan square theta by two upon one plus tan square theta by two. इसी तरीके से टेन थीटा का डबल एंगल फार्मूला होता है two tan theta upon one minus tan square theta. यदि थीटा को ले लेंगे तो two tan theta by two one minus tan square theta by two. Sine three theta का formula three sine theta minus four का साइन क्यूब थीटा, यदि इसको थीटा में लिखेंगे तो sine three theta by three कर देंगे और ये sine three sine theta by three minus four sine theta by three. Cos three theta का फॉर्मूला देख लीजिए, इसी तरीके से कॉस थीटा बन जाएगा।
Tan three theta important formula है, three tan theta minus tan cube theta upon one minus three tan square theta, और एंगल को यदि हाफ कर देंगे तो टेन थीटा बाई थ्री के टर्म्स में आ जाएगा। One plus cos two theta equal to two cos square theta, cos two theta equal to two cos square theta minus one, और one plus cos theta equal to two cos square theta by two, so cos square theta by two equal to one plus cos two cos theta by two. तो ये इंपॉर्टेंट है, मैंने काफ़ी जल्दी ये सारे फॉर्मूले बताए हैं क्योंकि आप इजीली इसको तैयार कर लेंगे, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। एक और देख लीजिए लास्ट क्लास में, कॉस थीटा बाई टू को अपने रूट की फॉर्म में लिख दिया है, तो equal to one plus cos theta upon two. यदि one minus cos two theta लेते हैं तो two sine square theta, okay, और टू अपॉन में चला जाएगा, रूट ले लेंगे तो one minus cos two theta upon two का square root equal to sine theta. Sine square theta में one minus cos theta upon two, तो one minus cos theta equal to two sine square theta by two, ये sine square theta by two, ये साइन थीटा को रूट को ले गए तो इस तरीके से बन गया है। अब यदि टेन थीटा बाई टू देखते हैं तो आप जानते हैं साइन थीटा बाई टू और cos two theta by two होता है, साइन थीटा बाई टू इसको करके ये एक नई चीज़ आप बना सकते हैं। यदि यहाँ पर आपने रेशनलाइज कर दिया है, देखिए मजे की बात यह कि रेशनलाइज करने के बाद one minus cos theta upon one minus cos square theta जो कि ये बन चुका है। तो बहुत ही मज़े की बात है अपने पास कि under root one minus cos theta और one plus cos theta, under root one plus cos theta one plus cos theta यदि है तो ये आता है अपने पास में sine theta upon one plus cos theta. ये रिजल्ट अपने डायरेक्टली कहीं पर भी यूज़ हो सकते हैं। टेन थीटा मैंने बताई दिया है, one minus cos two theta upon one plus cos two theta cos two theta equal to one minus one plus cos two theta upon one plus one minus cos theta का स्क्वायर रूट। ये कॉट थीटा बाई टू देखिए यहाँ से आ जाएगा क्योंकि ऊपर अपन ने कॉट का फॉर्मूला पढ़ा था, तो कॉट थीटा बाई टू ये देखिए एरो लगा हुआ है, यहाँ से कॉट थीटा बाई टू भी आ जाएगा और cot theta by two is equals to हो जाएगा क्योंकि cot theta by two is equals to इतना है one plus cos theta upon sine theta, और cot theta by two is equal to sine theta upon one minus cos theta. एक बार इसको चेक कर लेता हूँ, देखिए कॉट थीटा बाई टू को वन प्लस कॉस थीटा होकर है two cos square theta by two upon two sine theta by two cos theta by two, तो यहाँ से कॉस से कॉस कैंसिल हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, बिल्कुल सही है, यहाँ पे आ जाएगा कॉट थीटा बाई टू। और यदि इसको देखा जाए sine two theta by two को तो two sine theta by two और कॉस थीटा बाई टू, और इधर से one minus cos theta equal to two sine square theta by two, two से टू कैंसिल हो गया, साइन से साइन कैंसिल हो गया, कॉस अपॉन साइन, बिल्कुल सही बात है, दोनों रिजल्ट एकदम सही चीज़ को दिखा रहे हैं कॉट थीटा बाई टू को। चलिए तो यहाँ तक आपकी मेन ट्रिग्नोमेट्री है, और इसके बाद अब शुरू होती है प्रतिबंधी सार्वसमिका यानी कि कंडीशनल आइडेंटिटी, जो कि थोड़ा सा इसका डिफिकल्ट पार्ट है, उसको मैं बहुत डिटेल में आपके साथ लेकर के चलूँगा, बहुत आराम आराम से उसको मैं आपको साथ एक्सप्लेन करूँगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।